हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का disha classes online YouTube channel पर। आज हम देखेंगे कक्षा 10वीं विज्ञान आईएमपी का पार्ट 6। इससे पहले 5 पार्ट बना चुका हूं जिसमें मैंने 83 क्वेश्चन तक बता दिए। आज ये लास्ट पार्ट है आपका, इसमें अपन इसको पूरा खत्म कर लेंगे। 100 क्वेश्चन है टोटल, जिसमें से कोई भी बाहर नहीं बैठने वाला है। इसलिए कक्षा 10वीं में अगर आप हैं और विज्ञान का पेपर अगर अच्छे से करना चाहते हैं, पूरे नंबर लाना चाहते हैं, तो इन सभी पार्ट्स को ज़रूर देखें और साथ साथ ही क्वेश्चन को करें। किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। ओके, चलिए 84 है, किसी चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है? तो मैं यहाँ पर बता दूं थोड़ा सा रफली, लंबाई पर निर्भर करता है, चालक के तार की लंबाई पर। दूसरा उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, मतलब वो तार कितना मोटा है। और तीसरा तापमान पर डिपेंड करता है। इन तीनों पर डिपेंड करता है। आपको पूरा डिटेल में लिखना है कि लंबाई बढ़ने पर प्रतिरोध बढ़ता है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ने पर प्रतिरोध घटता है, तापमान बढ़ने पर, इसमें क्या होता है देखिए, तापमान बढ़ने पर चालक में प्रतिरोध घटता है जबकि अर्धचालक में बढ़ता है। तो वो बात आपको थोड़ी समझनी है। ओके, चलिए नेक्स्ट, विद्युत टोस्टरों तथा विद्युत इस्त्रियों के तापन अवयव शुद्ध धातु के न बनाकर मिश्र धातु के क्यों बनाए जाते हैं? मिश्र धातु की जगह मिश्रातु भी आ सकता है, एक ही बात है, क्योंकि उनको ज़्यादा गर्म होने की आवश्यकता होती है और वो गर्म होंगे तभी अपनी जो स्त्री है, प्रेस जो है, वो कपड़े को प्रेस कर पाएंगे, इस्त्री कर पाएंगे, इसलिए वो मिश्र धातु के बनाए जाते हैं। क्योंकि मिश्र धातु का जो है ना प्रतिरोध वो ज़्यादा होता है और ज़्यादा होता है तो वो अच्छी तरीके से गर्म हो जाती है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। श्रेणी क्रम में संयोजित करने के स्थान पर विद्युत युक्तियों को पार्श्वक्रम, पार्श्वक्रम की जगह कभी एग्जाम में समांतर बोल दे, क्या बोल दे, समांतर बोल दे तो भी चलेगा। ओके, समांतर और पार्श्व क्रम में संयोजित करने के क्या लाभ हैं? तो इसके ये लाभ हैं कि एक अगर जैसे अपन हमारे घर में पंखा, टीवी, लाइट, कूलर, फ्रिज जो है सभी सभी इस तरीके से जुड़े होते हैं। अगर एक खराब भी हो जाए तो अदर वाले पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो इसका फायदा ये है। जबकि श्रेणी क्रम में इस तरीके से जुड़े होते हैं, श्रेणी क्रम में इस तरीके से जुड़े होते हैं, ठीक है। अगर इसमें एक खराब हो गया, माना ये खराब हो गया, तो आगे के सभी बंद हो जाएंगे। ओके, तो और भी बहुत सारे लाभ है अगर आप देखोगे तो। नेक्स्ट, इसमें प्रतिरोध भी कम लगता है पार्श्व क्रम में, जबकि यहाँ पर संयोज श्रेणी क्रम में ज़्यादा लगता है। ओके, आगे देखिए, 2 ओम, 3 ओम और 6 ओम के तीन प्रतिरोधों को किस प्रकार जोड़ा जाए कि इनका कुल प्रतिरोध एक बार 4 ओम हो और एक बार 1 ओम हो। तो आप इसको पूरा अच्छे से देखिएगा, ये अच्छा न्यूमेरिकल है, अच्छा सवाल, एक सवाल पक्का आने वाला है। ओके, तो आप ज़रूर इसको देखिएगा। इसमें क्या होता है कि इन शुरू के अगर आप इसको बोला जाए तो 6 ओम वाले को और 3 ओम वाले को अगर आपने समांतर क्रम में जोड़ दिया और आगे आपने 2 ओम वाले को जोड़ दिया तो आपका उत्तर क्या आ जाएगा, 4 ओम। पहले को इस तरीके से जोड़ना है आपको। ओके, 2 को समांतर में, 1 को श्रेणी क्रम में, और दूसरे में तीनों को अगर आप इस तरीके से जोड़ेंगे तो आपको उत्तर ये आ जाएगा जो मैंने बताया। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ओम का नियम लिखना है तथा प्रतिरोध को समझाइए। ओम का नियम आपको पता ही है। ओम का नियम होता है किसी भी चालक में बहने वाली जो विद्युत धारा है वो उसके विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। और फिर इस इस चिन्ह को पलटेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा आर आई, ये चालक का प्रतिरोध होता है और इसका एसआई मात्रक क्या होता है, ओम होता है, ये ओम लिख रखा है। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैं अब क्वेश्चन क्वेश्चन बता देता हूँ, अगर किसी में डाउट हो तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। निम्न अवयवों के रूढ़ चिन्ह बनाइए। रूढ़ चिन्ह आपको सभी बनाने हैं क्योंकि कोई भी चार पूछ सकता है। ओके, जैसे सेल का रूढ़ चिन्ह कैसा है, ऐसा रूढ़ चिन्ह अगर आपको पता हो तो। बैटरी का कैसा है तो दो तीन सेल जुड़े होते हैं, ये बैटरी का इसमें ऊपर वाले पर प्लस लगा देना, बड़े वाले पर छोटे पर माइनस लगा देना। ये सब रूढ़ चिन्ह शायद आपने देखे होंगे, आपकी किताब में है। ये 2019 में पूछा गया है, 20 में पूछा गया है, 18 में, 17 में, लगभग हर एक साल आता है, तो पक्का है ये क्वेश्चन आएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारे पास शायद चैप्टर बारहवां था, उसको अपन खत्म कर चुके हैं, अगले बारहवां या तेरहवां था। नेक्स्ट, किसी चुंबक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं का चित्र तथा गुणधर्म लिखिए। ओके, चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं आपको पता है, ये एक छड़ चुंबक है जिसमें एक नॉर्थ पोल होता है, उत्तरी ध्रुव और एक दक्षिणी ध्रुव। उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव पर जाती है, ये तीर के निशान इस तरीके से लगाने। आपकी किताब में पूरा चित्र बना रखा है अच्छे से, वो बनाइएगा। और इनके गुणधर्म लिखिए। गुणधर्म आपको पता है ये कभी काटती नहीं है, समांतर होती है, एन से एस की तरफ जाती है, इस तरीके के तीन चार गुणधर्म आपको लिखने हैं। ओके, अलग अलग प्रश्न भी आ सकते हैं, केवल गुणधर्म भी पूछ सकता है और केवल चित्र भी पूछ सकता है और दोनों भी पूछ सकता है। नेक्स्ट, फ्लेमिंग का वामहस्त नियम लिखिए। वामहस्त हमने यहाँ पर बताया है, ठीक है। वामहस्त मतलब बाएं हाथ का नियम, दक्षिण हस्त मतलब सॉरी दक्षिण हस्त मतलब दाएं हाथ का नियम और वामहस्त का मतलब होता है बाएं हाथ का नियम। ओके, ये आपको अच्छे से करना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। विद्युत मोटर को चित्र एवं सिद्धांत सहित समझाइए। ये 2020 में पूछा गया है और ये भी हर एक साल आता है। विद्युत मोटर और विद्युत जनित्र दोनों से रिलेट करता है। अभी 2021 में विद्युत जनित्र का नहीं पूछेगा क्योंकि वो हटा दिया गया है, तो विद्युत मोटर पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है, इसलिए इसको अच्छे से देखिएगा। नेक्स्ट, विद्युत चुंबकीय प्रेरण को समझाइए। इसमें जनित्र हटाए, ये नहीं हटाए, इसलिए इसको जरूर देखिएगा। विद्युत चुंबकीय प्रेरण मतलब विद्युत बहाने पर चुंबक जो पैदा होता है जिसके उसको बोलते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। ओके, चलिए, ऊर्जा का उत्तम स्रोत किसे कहते हैं या आदर्श स्रोत किसे कहते हैं, ये दोनों प्रश्न पूछ सकते हैं। ये जो लास्ट के जो क्वेश्चन बता रहा हूं मैं, ये चौदह और पंद्रह, सॉरी ये तो चौदह वाला अध्याय का है, तो चौदह वाला अध्याय में से कुछ चीजें हट चुकी है, लेकिन बहुत सारी किताबों में दे रखा पूरा चैप्टर हट चुका है, लेकिन पूरा चैप्टर नहीं हटा है, उसमें से बहुत सारे टॉपिक हट गए हैं, इसलिए जो बचे हुए टॉपिक है वो जरूर आएंगे। तो ऊर्जा का उत्तम स्रोत किसे कहते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या ऊर्जा का आदर्श स्रोत किसे कहते हैं, दोनों को मिक्स करके आपको लिखना है। नेक्स्ट, जैव निम्नीकरण तथा अजैव निम्नीकरण को समझाइए। जैव निम्नीकरण जो अपघटित हो जाते हैं जैसे कि कागज, पत्तियां, और अजैव निम्नीकरण जो अपघटित नहीं होते जैसे प्लास्टिक आ गया, कांच आ गया। ओके, इन दोनों को समझाना है, अंतर लिखो तो अंतर भी लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, पांच क्वेश्चन और बचे हैं, जल्दी से देख लेते हैं और ताकि अपना ये खत्म करते हैं। नेक्स्ट, ग्रीन हाउस प्रभाव को समझाइए। ओके, ये जो क्वेश्चन बता रहा हूँ लास्ट के दो चैप्टर में से हर एक साल केवल ऑब्जेक्टिव पूछते हैं, लेकिन इस बार अगर आप 2021 के एग्जाम देने जा रहे हो तो आपको अच्छे से देखना है इनको, क्योंकि इनमें बड़े क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट, ओजोन ग्रीन हाउस प्रभाव आपको पता है ना, जो गर्म हो जाते हैं, जो पौध घर बनाया जाता है अब तापमान मेंटेन करने के लिए। ओजोन परत क्या है, यह क्यों क्षीण हो रही है? हमारे वायुमंडल के ऊपर एक परत है जिसे ओजोन परत कहते हैं। ओजोन परत का सूत्र है, ओजोन का सूत्र है ओ थ्री।
और यह हमारे पृथ्वी पर क्लोरोफ्लोरोकार्बन और कार्बन डाइऑक्साइड जैसी आदि जो गैसें हैं जो जिनके जिनके कारण ये क्षीण हो रही है, ओके, प्रदूषण के कारण। हमें वन एवं वन्य जीव का संरक्षण क्यों करना चाहिए? ऑब्वियस बात है, वन और वन्य जीव दोनों ही हमारे लिए सहायक है हमारे डेली जीवन में, इसलिए इनका संरक्षण करना चाहिए। चिपको आंदोलन का वर्णन कीजिए। देखिए चिपको आंदोलन वैसे सामाजिक विज्ञान का क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर आपके लास्ट चैप्टर में चिपको आंदोलन के बारे में डिटेल दी है, तो कभी बाई चांस इसका क्वेश्चन भी पूछ सकता है। और लास्ट वर्षा जल संग्रहण के मुख्य उद्देश्य लिखिए। ओके, ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बनते हैं हर एक साल, लेकिन इस बार शायद बन सकता है बड़ा क्वेश्चन, इसलिए मैंने इनको भी दे दिया। इनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। नेक्स्ट वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट में यस जरूर लिखें, चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक जरूर करें, क्योंकि अगर इन सभी क्वेश्चन के 100 क्वेश्चन के मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें केवल सॉल्यूशन दूंगा आपको, और सॉल्यूशन में मतलब मैं आपको केवल स्क्रीनशॉट लेना है। ओके, तो अगर आपको चाहिए तो आप ज़रूर यस लिखें, और इसके आगे एक पार्ट और मैं बनाऊंगा बाद में जो ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव का रहेगा, स्पेशली मैं ऑब्जेक्टिव बनाने वाला हूँ। ओके, तो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.